नमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत आपका स्वागयत है अभिनिंद्द ने हमारे साथ एक और कंडिडेट जुड़ चुके हैं यूपीएसी का सपना है या यूपीएस का सपना है अगर आप इस इंटर्व्यूस को देख रहे हैं तो यहीं से जर्णी हमारी शुरू होती है यहीं पर जर्णी आके हमारी खतम भी होती है एक और साथ हमारे सर जुड़े हुए सर आपका नाम जाना चाहेंगे आपका एजुकेशनल ब्याग्राउंड और उससे पले आप बहुत स्मार्ट लग रहे हैं सर इसके लिए हो सकता आपको एडवांटेज अंदर भी मिल सकता आपका नाम और आपका इसनल ब्रैग्राउंड अगर आप और दॉसरा रूप होते हैं तो क्या ऐसा कारण था कि आपको यूपी-पी-च्या-पी-च्या-पी-च्य में जाने का सपना पहले से ही था कि मतलब किसी के दबाव में था या परिवार चाहता था यह कुछ बताई कि दम रियाल्टी इसनल इस्टोरी बताई था तो जितनी भी मेरे रिलेटिव थे जो शुपचिन तक थे वो चाहते थे कि मैं इस एक्जाम को ग्लेर करूं बट जैसे में 12 से आया सा मेरा सेलेक्शन हो गया था मेडिकल में तो फिर एक प्रॉब्लम ये थी कि सर मैं फुल ट मेरा जाने का पहले सी मन था ऑल्दो फॉर शॉर्ट टम बट मैं जाना चाहता था तो एक फिनेंशल स्टेबिलिटी भी एगी एक्स्पिरेंस भी होगा और फिर में शायद आगे चलके त्यारी कर पाऊंगा तो मैंने तैयारी को फ्यूचर के लिए टाल दिया था तो अब कौन से इंटर्विव है जी सर मैं अगर आपको अनुशले बताऊं तो मैंने तैयारी कश्मीर में पूश्ट था तो मैं मेरे तैयारी शुरू हुई है सर राजिसाब़ टीवी देखने के बाल राजिसाब़ टीवी हाँ मैं पहले डिसकुशन देखता था इंटरनेशनल अगार, मतलब डिसकुशनिस देखके, मैंने के ठोड़ा, करने को अपने को फैमिलियर क्या और फिर सर मैं धीरए दीरे फिर मैंने एक्जाम देना शूरू किया तो 29 मैं मैं ए यू पीरिंट प्रिलिम्स प्रिलीम्स को मैंने क्लियर किया और Twek नीज Ray L.ी Г. आप बहुत लंबा गैप नहीं सकते कि 19 से लेके 23 सक्ट करोंकि मैं ऐसे डॉक्टर में कोविट में बहुत बीजी हो गया था और फिर मुझे रिलाइज हुआ कि तो मैं पोश्ट भी सर बहुत अलग जगे रहता था तो तो मैंने से स्किप कर दिये बीच के बीच में आपकी पढ़ाई भी सायद बाधित रही होगी और बाधित रही और मैं थोड़ा सा पढ़ाई के परती बहुत फोकेश्ट हूं मुझे पढ़ना अच्छा लगता है और पढ़ना अच्छा लगता है तो मैं पढ़ता हूं अब यह पताए कि प्लिम्स के लिए क्या स्ट्राटीजी हम अपना है बहुत सारी यूटूब के चैनल आजकल बहुत फेमस हो रहे हैं खांसर का चैनल है उसके बाद अलग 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 आसे अब SSC और बैंकिंग वाले भ इतना बड़ा घम भीड हो चुकी है कंटेंट कि इतनी ज्यादा भीड है इस मार्केट में तो क्या अप्रोच अपना है क्या फॉलो करें कौन सी बुक फॉलो करें कितना देर पढ़ना चाहिए और क्या पढ़ना क्योंकि आप इंग्लिस माद्धिम के चात रहां तो इंगल विशोलाइज करके चाहिए तो मैंने जो भी घुर किये हैं सारे सब्जेक्स वह ऑनलाइन किये हैं जैसे मुरुनाल सर से मैंने कॉनोमी से अजुखी है राज तुनियाग से मैंने जग्रफी सीखिए प्रतीख नायक सर से मीने हिस्ट्री सीखिए सब्सक्राइब के चैनल था सर उसे मैंने मॉडर्ण हिस्ट्री सीखी है वीर तालियन सर के चैनल है उसे मैंने पॉलेटी सीखी है और करेंट अफेर सर मैंने स्टेडी आई क्यू उल्ली आईएस स्लीपी क्लासेज सर इनको फालू किया सर जैसे कि अभी कुछ बच्चे जो सु अगर यूपी एसी का सपना देख रहे हैं तो एंसी आईटी का कितना बड़ा रूल है आपने कितनी बार पड़ी थी कैसे नूर्स बनाये थे एक फांडिशन नाने में रूल है और मैं यह भी कहना चाहता हूं कि अब एक्जाम का जो लेवल है वह एंसी आईटी को ब्यूं करना पड़ेगा तो मैं यही कहूंगा कि सर एक चैनल को फॉलो करिए और इसको पूरा देख डालिए सर जैसे जो मैंने आपको सेज़ेश किये थे जैसे वीर सर का पॉलिटी है तो उनके 200 वीडियों है प्लेलिस्ट है आप पूरा देख लिजे और कम से कम दस बार सर से बहुत कुछ सीखना भी हमें चाहिए हुई चार साल का गया बीच में कोवीड आ गया था उसके बाद सर अभी इंटर्व्यू तक पहुंचे है तो उतार चड़ा तो आपके भी जीवन में लगे रहेंगे लेकिन इससे घबडाना नहीं है जब भी शुरू करना है पू से एक महीने पहले और में से दो महीने पहले सर मैंने बारा बारा चौदर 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 देना शुरू कर दिया था सब कहां से पड़ते हैं सर करेंट अफेर्स भी जो ऑनलाइन चैनल से हमारा काम बहुत आसान हो गया है इतनी सारी कोचिंग्स हैं जो आपको रेडिमेड नोट से दे रही हैं समझा रही है तो मुझे लगता है वह बहुत सारी इनिशेटिव फ्री नेशेटिव हैं तो मुझे लगता है चीजों को यूटलाइज करना चाहिए थिर्ता हो नी चाहिए चाहिए इस थिरता डिसिप्लिन अच्ञरा सोचल मीडिया चलाते या इन्वा मैं थोड़ा Twitter फॉलो करता हूं sir, because Twitter का मुझे रखता है UPSC preparation में थोड़ा use है, because Twitter आपकी critical thinking develop करता है, वो अपको interview में काम आती है, बाकि sir, Facebook, Instagram, I don't think sir, it is useful. सर अभी Prelims 17 March से है, इस बार calendar भी change हुआ है, और बहुत जल्दी interview खत्म भी हो रहे है, जल्दी रिजल्ट भी आ जाएगा, तो Prelims के लिए क्या, अच्छा मेंस का approach रखना चाहिए और कब skip करना चाहिए, जैसे मेंस अभी पढ़ रहे हैं, तो अब 2 महीने बच्चे हैं, तो क फुल फोकस होना चाहिए, सर, आपकी Prelims preparation पे, और जादा मत पढ़ने ही कोशिश करिए, जहां से आपने पहले प्रिपेर कियों subject, उन्हीं को revise करिए, हाँ, current affairs का बहुत ज़्यादा focus है, सर, factual current affairs का, उसके लिए आपको अपने sources maximize करने होंगे, क्या maximize focus कर है? सर, जैसे आप उत्रप्रदेश specific current affairs के लिए, धियाइस, दृष्ट्री आइस, और Study for Civil Services जो चैनल है, और एक टेलीग्राम चैनल है, जह हो study, आप उसको follow करिए, सर, आपके उत्रप्रदेश के questions क्लिए, सर, बातें UP की हैं सायद, सर, वो चैनल मैंने means के लिए पूरा देखा, सर, मैंने उसको, उसके सारी वीडियोस देखें, विकर सर, अगर आपको UP के exam देना है, paper 56, 400 number का है, तो आपको समय देना पड़ेगा UP को, और केवल आप रट के आप अच्छे marks नहीं score कर सकते, आपको समझना पड़ेगा, वहां की भागलिक सिति को समझना पड़ेगा, आप के मन में UP का मैप बिल्कुल रट जाना चाहिए, सर, अगर आप उस लेवले पहुंच जाओगे, तो आप अच्छा करो के में, सर, बहुत बहुत धनेवाद आपने सर इतना समय दिया, एक आखरी सवाल, एक सफल कंड़ेट के लिए, यानि सफलता का मूल मंत्र गया है, बहुत भी बोलते थे कि, कि बेटा, आपको UPC करना है, तो पढ़ा ही कैसी चल रही है, बस उनका इतना ही पूछना होता था और मैं फोकस्ट रहता था, सर, बहुत बहुत धनिवाद, बहुत धनात, बेस्ट आफ लग, आपका इंटरिवी हो गया, उम्मेद करते हैं कि आप सेलेक्शन लिस्ट में आपका नाम सबसे उपरी अंक पर है, बहुत बहुत धनिवाद, थैंक्यू सार, थैंक्यू सो मैच,